हाथरस हाथसे के बाद में राहूल गांदी आज सुबह उनसे मिलने के लिए पहुंचे आप सभी को बता दे कि पेड़तों के बीच में जैसे ही वो पहुंचे लोग लिपट लिपट करके उनके रो रहे थे हाथसे में कई लोगों के परिवार उजड गए और इसी को लेकर रहूल गांदी ने उन सभी को सांतवना दी कि आप चिंता मत कीजे हम आप सभी के साथ हैं यह मुद्दा लोगसभा के उंदर जरूर उठाया जाएगा तो हाल फिलाल रहूल गांदी वहाँ पर जब मिलने पहुंचे तो क्या कुछ माहूल नजर आ रहा था देखे इस रिपोर्ट में कौंग्डी सांसद रहूल गांदी ने शुक्रवार को हाथरस हाथसे के पीड़ितों से मुलकात की परिजन उनके गले से लिपट करके रोई रहूल ने सिर पर हाथ रख करके सांतवना भी दी हाथरस हाथसे में मा को खोने वाली एक बच्ची फफख फफख करके रोने लगी तो रहूल गांदी ने उसे संभाला और गले भी लगाया इस दोरान रहूल जमीन पर बैट करके पेड़ित परिवार से बाचीत करते नज़र आए उन्होंने का कि बिलकुल टैंशन न लो हम आपके साथ हैं आप सभी मेरा परिवार है हम इस मुद्दे को संसत में उठाएंगे राहूल शुक्रवार की सुबह पांच बच के चालिस मिनिट पर दिल्ली से रवाना हुए सडक मार्क से सुबह साथ वजे अलिगर के पिलखना गाउं पहुचे हाथसे में यहां की मंजु देवी और उनके बेटे पंगच की मौध हुई थी और राहूल उनके घर पहुचे और परिवार से हाथसे की जानकारी ली फलाल देश वर्दुने की तमाम बड़ी कबरों के लिए ताही बने रही हमारे साथ नमस्कार